Hello everyone, welcome back to my channel. तो यहाँ पे हम देखेंगे आज कि हमें सेकेंड December में The Hindu में क्या-क्या डिस्कस करना है आज के लिए। तो ये आप सबको पता है, ठीक है, फिर भी मैं बता रही हूँ कि हमारा जितना भी डिस्कशन यहाँ पे होता है, ओके, वो हम जितना भी डिस्कशन यहाँ पे करते हैं वो हिंदी में होता है, ठीक है। ये जो हमारी Analysis होती है वो टोटली किस में होती है, हिंदी में। हम ये पूरा डिस्कस करते हैं वो हिंदी में होता है। तो चलिए वन बाय वन डिस्कस करते हैं। पहले पेज पे हमारा ये देख लो, यहाँ पे है India offer to host 2028 climate meet, ठीक है। तो इंडिया ने ऑफर किया है कि वो होस्ट करेगी 2028 का, यानी कि 2028 का क्लाइमेट मीट। इससे रिलेटेड डिस्कस यहाँ पे देखते हैं, डिस्कस करते हैं क्या कहा जा रहा है। एट कॉप 28 मोदी ने रिक्वेस्ट किया कंट्रीज़ को to join India on its green credit initiative, और उन्होंने कहा he says all humanity is bearing the cost of exploitation by a few. इसमें एक चीज़ देखो क्या कहा जा रहा है, refraining from fresh commitment to contain global temperature rise, prime minister Narendra Modi in his address as COP 28 conference of parties 28 में क्या कहा, ऑफर किया to host thirty third edition of annual summit due, uh, due to due in 2028, जो कि 2028 में होने वाला है। He said that developed countries ought to be vacating the cra-, uh, carbon space, ठीक है, कह रहे हैं कि developed countries ought to be vacating the climate space before 2050 and made a pitch for country to join India on its Green Card Initiative GCI, which was a non-commercial effort to create a carbon sink. तो ये एक नॉन कमर्शियल एफर्ट है क्रिएट करने के लिए कार्बन सिंक, और ये होस्ट करने के लिए इन्होंने बोला है 2028 में। Proposal to host the Conference of Parties COP must be approved by other signatory to the United Nations Framework Convention on Climate Change. तो उसे क्या करना होगा, जो ये होस्ट करने की इन्होंने इच्छा जाहिर की है, जो प्रपोजल दिया है होस्ट करने के लिए, तो उसको U N F, U N F triple C के जो भी सिग्नेटरीज होंगे, अदर सिग्नेटरीज, उनके द्वारा अप्रूव करना होगा, तब ये होगा कि हाँ ये डिसाइड करेंगे। India has previously hosted the summit in 2002। इसके पहले इंडिया ने 2002 में क्या किया है, आ, होस्ट किया है। ये कितना इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत सारे क्वेश्चन प्रीलिम्स के बन सकते हैं, इसलिए ये वाला हमारा इंपॉर्टेंट हो जाता है। A small part of the humanity has ruthlessly exploited nature, but the entire humanity is bearing the cost of its speciality, uh, in exhibit of the global south.
ग्लोबल साउथ की बात चली है। Selflessness of the few will lead the world into darkness. कह रहे हैं कि कुछ लोगों के सेल्फिशनेस जो है वो क्या कर सकती है, वर्ल्ड को डार्कर डार्कनेस में ले जा सकती है, not just for themself but for the entire world. ठीक है, और एक चीज़ आपको याद होगा, इंडिया हमेशा बात करती है world is a one family के बारे में। He said at the high level segment of the summit that saw leader and head of the state from several countries make a statement on their response to climate change. तो ये लाइन हमारी किस तरीके से यहाँ से इम्पॉर्टेंट हो जाती है, ये आप देख सकते हो। तो ये प्री में आने वाला है और एज I से कि हमारी जो ये पूरी एनालिसिस होती है, ठीक है, एनालिसिस जितनी भी जो ये हम करते हैं वो टोटली किस में होती है, हिंदी में होती है। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ जाएंगे, देखेंगे और हमें कौन सा पढ़ना है यहाँ से। पहले से टिक करने से इजी हो जाता है, इसलिए देखो क्या है, एडिटोरियल वाले पेज पे हम आ चुके हैं। एडिटोरियल में कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट आता है, एडिटोरियल हो या टेस्ट एंड कॉन्टेस्ट वाला पेज हो, उस पर कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट रहता है। अभी तक तो जो लोग बहुत पहले से पढ़ रहे होंगे newspaper उनको रट गया होगा कि कौन-कौन से पेज पे हमारा इंपॉर्टेंट रहता है, हमें पढ़ना होता है। Improving the capabilities of Indian state, क्या बात की गई है, ये राम सिंह है, डायरेक्टर है दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स के and director Delhi school of public policy and governance के हैं। तो इन्होंने ये जो एडिटोरियल है या आर्टिकल है उस, उस ये उन्होंने ये पूरा आर्टिकल दिया है। देखते हैं। The Indian state is a paradox of too big and yet too small. Try setting up a business or building a house in an urban area and you will quickly realize how the thick, uh, how the ticket of the license, permit clearance and permission can make life impossible. Correct? शहर में बहुत सारे रूल एंड रेगुलेशंस होते हैं। Even as an ordinary citizen, one can never be sure to be on the right side of the law and, uh, circuit, uh, circuitness regulation. ठीक है, ठीक है, तो जो ऑर्डिनरी सिटीजन है वो भी क्या करता है, उसको भी देखना पड़ता है और वो कभी श्योर नहीं होता लॉ के बारे में, ठीक है, लॉ एंड रेगुलेशंस के बारे में। At the same time Bavarian state in the India is too small. G twenty group की बात करें, country has the smallest number of civil servant per capita, correct है। Public sector share in the total employment in India 5.77 है, half of the correspondent figure from Indonesia and China and just about third of the United Kingdom. देखो इन्होंने अपने व्यूज़ इसमें दिए हुए हैं, पर हमें पिक करना है कि हमें कौन सा अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हम कौन से पॉइंट को वहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। तो आ-, आपको पता ही है, जो लोग पहले से देख रहे हैं, जब भी कुछ ऐसा होता है तो हम उस पर क्या कर देते हैं, स्टार बना देते हैं। Indian state is relatively small on the other matrix such as tax GDP ratio. ये आप लिख सकते हो, ठीक है, कि इंडिया क्या है, State is relatively small on the other matrix, जैसे कि tax GDP ratio and public expenditure पे एंड जीडीपी रेशियो पे, be it public good provision, welfare, welfare payment और जस्टिस सिस्टम। अच्छा देखो, कई बार आपने ये देखा होगा, जैसे इन्होंने ये तो दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स के हैं और जो भी हैं, पर जब भी कोई कहीं का डायरेक्टर जैसे किसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन का होता है या कुछ होता है, तो हम ज़्यादा उस आर्टिकल को वेटेज देते हैं, ठीक है। Perverse incentive created by the public institution and skill gap among officials have eroded the ability to form and implement sound policy. तो मतलब इन्होंने इसी सब के बारे में यहाँ पर डिस्कस करा हुआ है। IAS ऑफिसर मतलब क्या सिविल सर्वेंट का रोल है, क्या चीज़ें हैं, वो सब यहाँ पर डिस्कस किया है। नेक्स्ट वाले में देखेंगे the process of Myanmar actual unification has begun. अब ये फाउंडर एंड डायरेक्टर हैं borders and border conversion initiative which organize P to P conversation and networking between Indian, Myanmar, Thai and which focus on India's Act East policy and Indian neighbourhood policy. अब देखो, जब इस तरीके से हमें पता चल गया ये कौन है, तो हम इस आर्टिकल को ज़्यादा वेटेज दे देते हैं, क्योंकि अगर कोई भी कहीं का मेंबर है, ठीक है, किसी भी चीज़ों में वो इंक्लूडेड है जो चीज़ें हो रही हैं, तो हम ज़्यादा वेटेज देते हैं। और कई बार आप नाम भी लिख सकते हो कि संजय वैलेंटीन गथिया, मतलब इनका नाम लिख के भी कि ये क्या है और इन्होंने क्या चीज़ बोली है, वो आप लिख सकते हो। तो इस वजह से हमने इसको थोड़ा सा कम वेटेज दिया कंपैरिजन इसके, ठीक है। ओके, देखते हैं इसमें क्या कहा जा रहा है। India think tank analyst, writer and media dub Myanmar Spring Revolution as militancy and militant action against Myanmar military, but there are many development which we in India should take into account. Suggestion के तौर पे है ये। 2022 में क्या बोल रहे हैं, parallel governance system setup by the National Unity Consultative Council के द्वारा क्या किया गया, पैरेलल गवर्नेंस सिस्टम सेटअप किया गया किसके द्वारा, ये सिस्टम किया गया National Unity Consultative Council, decision making political alliance है ये, प्री डेमोक्रेसी फोर्सेस और एथनिक आर्म्ड ऑर्गेनाइजेशन का जो इस्टेब्लिश किया गया था with more than 400 diverse representative के साथ 8 मार्च 2021 को, ठीक है। ऑर्गेनाइज किया गया था इसको online, people assembly, people assembly convened in twenty twenty two, twenty twenty two जनवरी में, which adopted federal democracy charter, क्या F D C, federal democracy charter declared on March thirty first twenty twenty one. Committee representative CRPH, thereby leading to the formation of National Unity Government NUG in shaping Myanmar Spring Revolution. तो अब आपको दो दो चीज, दो तीन चीज़ें पता हो चली होंगी कि यहाँ पे म्यांमार स्प्रिंग रेवोल्यूशन की बात यहाँ पर करी जा रही है, ठीक है। वन मिनट। और यहाँ पे फिर क्या बात हो रही है, चार्टर ऑफ पॉलिटिकल गाइडलाइंस। तो ये क्या है, इसके बारे में देखेंगे। Event set in motion after formation of N U G. N U G क्या है, नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट, ठीक है, of having a historical F D C which underwent multiple process of being drafted and approved by various representative. अब जो ये वेरियस रिप्रेजेंटेटिव है वो elected law makers, political parties, political parties और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के होंगे, and protest strike and leaders and civil society organisation, women, gender, youth and other political historical, मतलब इतने सारे इसमें इंक्लूडेड रहेंगे। Even with the existing shortcoming the charter consensual adoption can not be question, कि इसको क्वेश्चन नहीं किया जा सकता। As a frivolous political exercise, it is the strongest reflection of will of all the people of Myanmar. तो ये म्यांमार के कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है। The post को political development in Myanmar need to be understood as historical and fantastic collective work of deliberation, negotiation and political consensus. NUG formation, political fleet. NUG should not be seen by Indians to be must another uh, uh, NLD led body, which many continue to identify it as so. देखो यहाँ पे कुछ चीज़ें ही जाननी है जो ये पूरे आर्टिकल दिया हुआ है। अब देखो यहाँ से पहले थोड़ा देखेंगे। An article November Irrawaddy independent Myanmar media ने क्या कहा था कि operation 1027 is creating a new political template, कि ये न्यू पॉलिटिकल टेम्पलेट क्रिएट कर रहा है म्यांमार के फ्यूचर के लिए, ठीक है। और ऑन गोइंग इंक्रीज जो है coordination arm offences against the military have only proven that the decade old notion of Myanmar military being essential for future of country has been proven false. Okay, तो जो ये आर्टिकल है ईरावाडी जनवरी 2023 में, उसमें क्या बात हुई है, रिव्यूइंग रिव्यूइंग मतलब रिव्यू हुआ है म्यांमार स्प्रिंग रेवोल्यूशन का two years on from the coup. Banyar Aung emphasize how military Myanmar military has always used to use the constitution and law as a tool for itself and for its own interest. तो मतलब बता रहे हैं कि आ, किस तरीके से म्यांमार मिलिट्री अपने ओन इंटरेस्ट के लिए कॉन्स्टिट्यूशन और लॉ को यूज़ करती है, ये बता रहे हैं। तो हमें दो तीन चीज़ें जाननी है, एक तो ये हमने यहाँ से जाना, दूसरा चीज़ एन क्या है, ठीक है, और Myanmar spring revolution, N U G and in shaping Myanmar spring revolution, बस इतनी जानने की ज़रूरत है जो कि इन्होंने इस पर डिस्कस किया। I R के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी चीज़ें हो गई हैं। अब देखो अगर जिसको नहीं समझ में आया होगा ये आर्टिकल तो क्या करना है, कोई ज़रूरत नहीं है स्ट्रेस लेने की कि आप दस जगह जाके सर्च करो। आपको बस क्या करना है, ये जान लेना है कि 2022 में पैरेलल गवर्नेंस सिस्टम ने सेटअप किया था नेशनल यूनिटी कंसल्टेटिव काउंसिल। एक पॉइंट आपका हो गया यहाँ से ख़त्म, आप कुछ नहीं याद रखना। उसके बाद फिर यहाँ से याद रखना है कि people assembly convened in January 2022, जिसने क्या किया था, which adopted federal democratic charter FDC को क्या किया था, अडॉप्ट किया था और डिक्लेयर किया था 31 मार्च 2021 को बाय कमिटी रिप्रेजेंटेटिव, ठीक है, thereby leading the formation of National Unity Government NUG and Spring Myanmar and Myanmar Spring Revolution. Second point यहाँ से हो गया जो आपको रिमेंबर मतलब करना है, याद रखना है, और आपको वहाँ से हुआ, फिर आगे आ जाएंगे, फिर ये याद रखना है, ठीक है, कि Myanmar need to be understood, मतलब उसको समझने की ज़रूरत है कि हिस्टोरिकल और finance collaboration, work of deliberation, negotiation और पॉलिटिकल कंसेंसस जो है understand by the diverse predominant group in the Myanmar, तो ये समझ, ये याद रखनी है। उसके बाद यहाँ से तीसरा पॉइंट मिला, चौथा पॉइंट ये याद रखना है, ठीक है, कि म्यांमार की जो मिलिट्री है वो किस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन और लॉ को क्या करती है, tool for its law as a tool use करती है for itself and for its own interest. बस ये चार पॉइंट ही आपको याद कर लेना है। इससे ही अगर ये चार पॉइंट आपको याद रहेगा, ये आप मेंशन कर दोगे, और इंडिया और म्यांमार की क्या रिलेशनशिप है, क्या बायलैटरल कैसे वो आ, उनकी चीज़ें चल रही हैं ट्रेड से रिलेटेड या फिर जो भी चीज़ें वो लिख दोगे तो आपका एक आंसर वहाँ पे तैयार हो जाएगा, ठीक है। और एन यू जी के बारे में आए तो ये किस कंट्री से रिलेटेड है, तो आप जान जाओगे म्यांमार से रिलेटेड है। बस इतनी सारी थोड़ी चीज़ें ही आपको यहाँ से याद रखनी है। आगे आ जाएंगे, क्या कहा जा रहा है यहाँ पे, glad that India has set up inquiry on plot to kill Pannun. जो आ, आ, आपको पता है निज्जर का वो जो हुआ था, किलिंग हुई थी खालिस्तानी सेपरेटिस्ट लीडर, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे देखो, ये जो खालिस्तानी मूवमेंट, खालिस्तानी उससे रिलेटेड ये बात यहाँ पे हो रही है। तो क्या कहा जा रहा है, glad that the India has set up inquiry on the plot to kill Pannun, White House ने ये बोला है, यूएस की तरफ से बोला गया है। देखते हैं क्या कहा जा रहा है। The White House on Thursday praised New Delhi For setting up own investigation on allegation by the United States that an India official was involved in a foiled plot on kill Khalistani separatist leader Gurpatwant Singh Pannu on American soil. जो उनकी, उनको वहाँ पे किलिंग हुई उनकी, तो उसके लिए इंक्वायरी इंडिया करेगी, उसके लिए यूएस ने उस चीज़ को अप्रिशिएट किया है। The unmanned Indian official appeared in an indictment filed by federal sector in the Manhattan court, जो वहाँ पे है, वेंसडे को, along with the Indian national who has Department of Justice alleges hired someone in US to assassinate Pannu. मतलब एक इल्ज़ाम लगाया कि वहाँ पे उन्होंने मरवाया है किसी को हायर करके, and and espousing the cause of separatist Khalistan. These allegations in this investigation take it seriously, and we glad to see that the Indian are too by announcing their own effort to investigate this, कि वो खुद मतलब इंडिया ने बोला है कि वो इन्वेस्टिगेट करेगी इस मैटर को। And we have been clear that we want to see anybody that responsible for these alleged crime to be held properly accountable. ऐसा कोऑर्डिनेटर हैं जो स्ट्रैटेजिक कम्युनिकेशन के national security council White House के, उन्होंने रिपोर्टर्स को बताया। नो इफेक्ट ऑन टाइज बोला है, however this will not have have an impact on India US relationship, India US relationship पे कोई इम्पैक्ट इसका नहीं पड़ेगा। I want to be very careful here that I don't get ahead of the Department of Justice and talk about an, an ongoing investigation. I would say two things, मतलब ये दो चीज़ बोलना चाहते हैं। India remains a strategic partner, कि इंडिया स्ट्रैटेजिक पार्टनर है, and we are going to continue to work, uh, work to improve, strengthen and, uh, strategic partnership with India. At the same time we take this very seriously. ऐसा भी बोला इन्होंने कि हाँ हमारी जो स्ट्रैटेजिक, uh, पार्टनरशिप है वो रहेगी। Department of Justice in an in, uh, indictment charge indictment charge India national Nikhil Gupta with conspiracy to commit murder for hire for alleged role in plot to kill Sikh American individual जो हुआ है। आपने देखा होगा यूएस ने ये सारी चीज़ें की है, पर आपको याद होगा कनाडा में तो वहाँ जो इंडिया के वहाँ डिप्लोमेट थे उनको वहाँ पे एक्सपेल कर दिया गया था। किरण कौर गिल एक्सक्लूसिव डायरेक्टर जो हैं उन्होंने बोला है S A L D E F की, सेल्डेफ की, उन्होंने क्या कहा है, which describe itself as a national Sikh American impact organization focused on building leadership and capacity in Sikh American community, said we are deeply disturbed by these reports and the potential threat by posed to safety of communication since 2022 has been, uh, traced instead of censorship.
तो ये सारी बातें वहाँ पे की जा रही हैं। अब देखो सारी चीज़ें दी गई हैं ना, बहुत सारी आ, क्या क्या किसने क्या क्या बोला, पर इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, सिर्फ एक चीज़, वो है क्या कि इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा किसकी तरफ से, इंडिया की तरफ से। तो होता नहीं कि पूरा आर्टिकल होता है उसमें से क्रक्स निकालना होता है, और वो सिर्फ एक लाइन इसमें है, बाकी हमने पूरा देखा जो कि सारे के सारे इंपॉर्टेंट नहीं थे। जब रहते हैं ऐसे तो हम कई बार वहाँ पे स्टार बनाते हैं। UAE announce thirty billion dollar fund to boost climate investment. तो इसका फर्स्ट से ही जान लो कि थर्टी बिलियन डॉलर फंड किसके लिए दिया जा रहा है, क्लाइमेट इन्वेस्टमेंट के लिए यूएई की तरफ से। नेक्स्ट है World Bank recall paper on decline toilet uses in India, कि अर्लियर मतलब पहले कैसे टॉयलेट यूज़ के लिए मना किया गया, मतलब 2018 में देखो यहाँ पूरा बात की गई है। आ, ओके 2018 में किस तरीके से डिक्लाइन कर दिया जा रहा था रूरल इंडिया में कि वो नहीं बनने देंगे टॉयलेट, मतलब सब लोग एक आ, था ना कि आ, बहुत रिजिड होते हैं रूरल पीपल। तो वहाँ बताया जा रहा है कि paper title progress on sanitation in rural India reconciling diverse evidence, जो कि बताया जा रहा है कि conclude that it's despite breathtaking gains in increase toilet access. तो अभी आप देखो गांव-गांव में टॉयलेट बन चुका है। Toilet you toilet use has uh, going down in rural India since 2018 with the largest drop in usage reported among people of scheduled caste जो कि 20 percent and scheduled tribe twenty four percent. तो कि वो वर्ल्ड बैंक ने उसका निकाला कि कैसा डिक्लाइन किया, मतलब पी आई सॉरी हाँ। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो बताया जा रहा है कि P I B flag nine YouTube channels for fake news. तो फेक न्यूज़ पी आई बी ने फैक्ट चेक यूनिट जो है F C U fact check unit जो बनाई गई है, फैक्ट चेक यूनिट जो है पी आई बी की, उसने क्या किया है, नाइन यूट्यूब चैनल्स ऐसे हैं जिसको बताया है विद ओवर 83 लाख सब्सक्राइबर है, उनको वो स्प्रेड कर रहे हैं फेक न्यूज़ और मिस इन्फॉर्मेशन। इंपॉर्टेंट है ये, और जिसमें चैनल्स का नाम भी दिया गया है, जिसमें आपके गुरुजी, B G news, Sansani live, G B T news, daily study, Bharat Ekta, अब बोलेगा भारत एंड सरकारी योजना। तो ये ये जो है वो फेक न्यूज़ और मिस इन्फॉर्मेशन फैला रहे हैं। तो क्या किया है पीआईबी ने, चैनल को बताया कि फेक न्यूज़ पर ला रहे हैं। They are alleged to have misattributed derogatory statement to person occupying constitutional position. तो जो कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पे है, जैसे कि चीफ जस्टिस इंडिया है, प्राइम मिनिस्टर है, इन सब, और चैनल एज बजरंग एजुकेशन भी है जो कि ऐसा कर रही है। तो मतलब ये लोग फेक इन्फॉर्मेशन और फेक न्यूज़ फैला रहे हैं, इसके लिए इनको आ, दोषी मतलब ये लोग रिस्पॉन्सिबल हैं, ये बताया गया। तो I think हमने साइंस का पेज आज नहीं है, पेज नहीं ऐड हुआ है, तो हमने सारी चीज़ें डिस्कस कर ली है। I hope video आपको पसंद आई हो। आज वैसे कुछ खास न्यूज़ नहीं था मेरे अकॉर्डिंग, बस ये थोड़ा कि फेक न्यूज़ जो फैला रहे न्यूज़ चैनल्स थे, वर्ल्ड बैंक ने किस तरह बताया कि टॉयलेट यूजर्स के लिए कैसे रूरल इंडिया में डिक्लाइन किया गया, U A thirty billion fund announce कर रही है क्लाइमेट चेंज के लिए, और ये जो इन्वेस्टिगेशन किया जाएगा इंडिया की तरफ से, आप खुद देख लो। आज कुछ ऐसा न्यूज़ हमारा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, म्यांमार के कॉन्टेक्स्ट में ये है, थोड़ी बहुत चीज़ें देखी हमने, और improving capability of Indian state, तो इस पर तो आप अपने ही अकॉर्डिंग चीज़ें लिख भी सकते हो। तो कुछ चीज़ें थी जो हमने यहाँ से देखी, और ये वाला हमारा इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ से निकल के आया जो कि प्री में क्वेश्चन भी बन सकते हैं। तो आज एक मुझे मेरे अकॉर्डिंग लगा जो इंपॉर्टेंट वो है ये प्री के कि इंडिया होस्ट करना चाहती है 2028 के क्लाइमेट मीट को दो, और यहाँ से ये लाइन इंपॉर्टेंट है कि उसने लास्ट किया था 2002 में, अब लेकिन जो भी U N F triple C के जो और सिग्नेटरी हैं वो अगर अप्रूव करेंगे तो ऐसा इंडिया कर पाएगी। तो ये था हमारा आज का एनालिसिस जो कि हमें पढ़ना था। Thank you so much, मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, ठीक है। तो ये हमारा आज का एनालिसिस था। Thank you. अगर पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को।